देखिए, वो हमारा बड़ा ही एक ना नॉटी सा हमसाया है। इसके ज़्यादा इसके अलावा मैं उनके बारे में कुछ, वो नॉटी सा है, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस के वो नहीं है कि हम कहें कि वो IT में ये है वो है।
फाइनल फोटोग्राफ आई ना तो वो पाकिस्तानियों के लिए एक धचका था। उन्होंने सोचा मोदी जी होंगे कहीं कोने खचके में और हमारे कक्कड़ साहब तो इस, इस्लाम की एटमिक पावर, इस्लाम का किला फ्रंट पे होंगे। तो वो कक्कड़ साहब पीछे की लाइन में भी सबसे कोने में अलग थलग रखा गया उनको, कि कोई इनके साथ खड़ा होने को तैयार नहीं था कि ये हमारे साथ खड़ा होगा तो भीख मांगना शुरू कर देगा।
ने भी कश्मीर को इंडिया का पार्ट मान लिया है, क्या हो गया अभी आप?
वो मनवाया है ना मोदी ने, मोदी ने मनवाया है।
हाँ जी, मोदी ने मन वो पावरफुल है ना सर, अब पैसा उनके पास।
भाईजान पावरफुल इसीलिए है ना कि पैसा है उनके पास। दूसरी बात है, हमारे हुक्मरानों को चाहिए, यही तो कह रहा हूँ, स्टैंड लेना इस्लाम पे।
सर हमारे कैसे बात करेंगे, कैसे स्टैंड लेंगे? जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर जाते हैं कोई हाथ नहीं मिलाता कि पैसे ना मांग ले।
Pakistan का ये जो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर ये सिर्फ घूमता फिरता रहता है। हिस्ट्री में किसी ने इतने ट्रिप नहीं किए हैं फॉरेन ट्रिप जितने इसने किए हैं। इसने कोई मुल्क नहीं छोड़ा।
वो एक कौम है, अपने काम मुल्क के लिए बहुत कुछ करने वाले लोग हैं।
अच्छा।
माजरत के साथ हम कोई इतनी अच्छी कौम नहीं है, हम अपने मुल्क के साथ सिंसियर नहीं है, वो लोग अपने मुल्क के साथ सिंसियर हैं।
मैंने देखा है कि अगर आपने डिप्लोमेसी सीखनी है तो आप प्राइम मिनिस्टर मोदी और उनकी टीम से सीखें किस तरह वो, जैसे ऐसे लग रहा है जैसे UAE में कॉन्फ्रेंस मोदी साहब करा रहे हैं।
देखिए, इंडिया तो इस पोजीशन में है कि वो कुछ कर सकते हैं। Pakistan बदकिस्मती से इस पोजीशन में नहीं है कि कुछ कर सकें।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। आज की इस वीडियो में ना हम देखने वाले हैं कि UAE के अंदर एक समिट हो रहा है कॉप 28 के नाम से, क्लाइमेट चेंज को लेकर। अट्ठाईसवां सीजन है जिसको UAE होस्ट कर रहा है और यहाँ पर दुनिया भर के लीडर यहाँ पर जा रहे हैं। भारत के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी वहाँ पर गए हैं, तो Pakistan के पीएम भी वहाँ पर गए, जो हालांकि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं है, उनकी आर्मी के द्वारा एक केयर टेकर गवर्नमेंट है Pakistan के अंदर। मिस्टर कक्कड़ साहब वो भी Pakistan की तरफ से UAE के अंदर गए और ये सोच कर गए कि Pakistan तो एक एटमिक मुल्क है, जिस प्रकार की ये जो है ना बकवास बातें करते रहते हैं media पर, यही सोच लेकर ये UAE में गए कि वहाँ पर तो हमको बहुत इज्जत मिलने वाली है क्योंकि हम तो एटमी मुल्क हैं, हम तो आ, मुसलमानों के ठेकेदार हैं। तो वहाँ पर जब वो गए तो वहाँ पर UAE ने ना इनको बिल्कुल साइड लाइन कर दिया और एक जो वर्ल्ड लीडर की जो एक फ़ोटो क्लिक होती है उसमें बिल्कुल साइड पर इनको खड़ा कर दिया गया। तो इससे जो है ना पाकिस्तानियों को पता चल गया कि इनकी जो है ना औकात कितनी है। तो बाकी हम ये वीडियो देखते हैं, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अ, अभी दुबई में एक क्लाइमेट चेंज के हवाले से कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें दुनिया भर के लोग आए और हमने देखा कि Pakistan ने उस वक्त, Pakistan का ये जो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर ये सिर्फ घूमता फिरता रहता है। हिस्ट्री में किसी ने इतने ट्रिप नहीं किए हैं फॉरेन ट्रिप जितने इसने किए हैं। इसने कोई मुल्क नहीं छोड़ा।
अमेरिका से लेके चाइना, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इमारात तो ये तीसरी बार गया है, कुवैत, सऊदी अरब, मतलब घूम फिर रहा है बस। हालांकि इसका ये काम है ही नहीं। खैर, इसने पकड़ना शुरू किया, अपनी टीम को दौड़ाया कि यार भीख मांगने के लिए लोग पकड़ो। तो सबसे पहले इसको मिल गए डच डेलीगेशन हॉलैंड का, उनको लेके कि जी हमारे मुल्क में पैसे लगाएं, हमें पैसों की सख्त ज़रूरत है, ये वो। उन्होंने कहा भाई साहब अब हमारा नया प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, वो खाली एक ही इन्वेस्टमेंट करेगा आपके Pakistan में, वो आपके पाकिस्तानी मुसलमान हैं ना जो वहाँ रहते हैं, वो उनको वापस भेज देगा। इस तरह जो मिल गया उज़्बेकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से मिले, फ़ौरन मिल के शुरू हो गए कि यार हमारे तो हालात ये हैं, बताओ कहाँ से पैसे लाएं, चलो कुछ नहीं तो तुम हमें एलएनजी दे दो। इस तरह लगे रहे। भारत के प्राइम मिनिस्टर मिले, मतलब इटाली की प्राइम मिनिस्टर हों या कोई और दूसरे जितने लीडर थे, भारत के प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी से ऐसे मिले जैसे अपने किसी बिछड़े हुए भाई से या किसी गहरे दोस्त से मिलते हैं। और जब फाइनल फोटोग्राफ आई ना, तो वो पाकिस्तानियों के लिए एक धचका था। उन्होंने सोचा मोदी जी होंगे कहीं कोने खचके में और हमारे कक्कड़ साहब तो इस्लाम की एटमिक पावर, इस्लाम का किला फ्रंट पे होंगे। तो वो कक्कड़ साहब पीछे की लाइन में भी सबसे कोने में अलग थलग रखा गया उनको, कि कोई उनके साथ खड़ा होने को तैयार नहीं था कि ये हमारे साथ खड़ा होगा तो भीख मांगना शुरू कर देगा। और मोदी जी फ्रंट लाइन में जॉर्डन के किंग और मेन लीडर्स के साथ खड़े थे। ये चीज़ें छोटी छोटी होती हैं, नोटिस करने वाली होती हैं।
यार वो एक कौम है, अपने काम मुल्क के लिए बहुत कुछ करने वाले लोग हैं।
अच्छा,
माजरत के साथ हम कोई इतनी अच्छी कौम नहीं है, हम अपने मुल्क के साथ सिंसियर नहीं है, वो लोग अपने मुल्क के साथ सिंसियर हैं। मैं एक छोटी सी बात आपको बताता हूँ।
जी
इस दफ़ा वर्ल्ड कप वहाँ पे हुआ, आज से 25 साल पहले इंडिया का जो मैंने सिनेरियो देखा था, अब देखा है यार वो तो बहुत आगे चले गए हैं, हम तो बहुत पीछे हैं।
हाँ जी जी
बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा।
दुख होता है,
दुख रोने को दिल करता है। अल्लाह ताला ने पाँच चार मौसम दिए हैं, हर चीज़ इस मुल्क में दी है, लेकिन हम लोग अपने मुल्क के साथ सिंसियर नहीं हैं। ये तो शर्म से डूब के मरने वाली बात है भाई। मुल्क है तो हम हैं, अगर मुल्क नहीं है तो आपका मेरा क्या काम है, कुछ भी नहीं है।
हाँ सही बात, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात।
तो ये चीज़ है यार, अगर आपको बुरी लगी हो तो सॉरी।
नहीं नहीं नहीं, मुझे, मैं फैक्चुअल आदमी हूँ, फैक्ट्स फैक्ट्स पे बात करना बहुत अच्छा लगता है और फैक्ट्स की ज़रूरत है इस टाइम मुल्क को। मुल्क की हकीकत बताना इस लोगों को ज़रूरत है कि जो अभी भी अंधेरे में बैठे हैं कि भाई पचहत्तर साल से इस मुल्क को खा रहे हैं तो चल रहा है, पचहत्तर सालों के अंदर हमने इतना बड़ा, हमने हमारे साथ सानिया हुआ इकहत्तर में हमारा बांग्लादेश अलग हुआ, वो हमें नज़र नहीं आता।
कहाँ चला गया बांग्लादेश, देखा है आपने उसको?
हाँ जी, अलग, हाँ जी, हाँ जी, मईशत जी,
बांग्लादेश को देखा आपने कहाँ चला गया? हम कहाँ हैं? हम तो ख्वाबों में रहने वाले लोग हैं यार।
हाँ,
तो बस दुआ है अल्लाह से, इससे ज़्यादा क्या कह सकते हैं।
सर यहाँ पर दुनिया के अंदर अभी चाइना है या इंडिया है, दो बातें होती हैं कि सुपर पावर कौन बनेगा, इंडिया बनेगा या चाइना बनेगा। एक ही टाइम शुरू किया सफ़र।
अब मैं आपको एक बात बताऊं, ये मुझे चाइना तो खैर बहुत आगे उससे, इंडिया जहाँ तक मेरे नॉलेज में है दुनिया की पांचवी बड़ी माशियत है।
हाँ, फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी।
तो वो तो देखें ना आप, वहाँ पे आप देखें लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड क्या है। उनको तो यार सोने के लिए रात को फुटपाथों पे सोते हैं मोस्टली लोग, और वो कहाँ चले गए यार।
आज सर उन्होंने अपने 20 से 25 परसेंट जो अवाम तो गुर्बत की लकीर से नीचे होता ऊपर उठा लिया उन्होंने।
सर मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि रोने को दिल करता है, अफसोस है।
इस मुल्क के हालात के ज़िम्मेदार कौन है और आने वाले कितने टाइम के अंदर हम चेंजिंग कर सकते हैं या चेंज हो ही नहीं सकते ये अवाम?
इस बात का जवाब मैं आपको नहीं दूंगा, बस बस अल्लाह हम पे रहम करे।
अच्छा,
पे
दुबई ने भी कश्मीर को इंडिया का पार्ट मान लिया है, क्या हो गया अभी आप?
वो मनवाया है ना मोदी ने, मोदी ने मनवाया है भाईजान।
हाँ जी, मोदी ने मन वो पावरफुल है ना सर, अब
पावरफुल इसीलिए है ना कि पैसा है उनके पास।
पैसा उनके पास।
दूसरी बात है हमारे हुक्मरानों को चाहिए, यही तो कह रहा हूँ, स्टैंड लेना इस्लाम पे।
सर हमारे कैसे बात करेंगे, कैसे स्टैंड लेंगे? जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर जाते हैं कोई हाथ नहीं मिलाता कि पैसे ना मांग ले। दूसरी बात पे
हाँ तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इसीलिए इनको पहली बात तो ये है कि जाना नहीं चाहिए।
पहली बात तो ये है कि हमें इकोनॉमिकल तौर पर स्ट्रांग होना चाहिए, हमें पैसा बनाना चाहिए, पैसा बनाकर इंडिया के बराबर आना चाहिए।
हाँ जी बिल्कुल, एक जी जी
उनके पास फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बन गई है। अभी मैं आपको बताता चलूँ, अभी मैं चीज़ें गिनवाता हूँ आपको।
जी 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 बिल्कुल,
वो चांद पे चले गए हैं, उन्होंने अपना जी ट्वेंटी की मीटिंग अपने मुल्क में करवाई है, पूरी दुनिया अभी उनको सलाम ठोकती है इस वजह से कि भाई उनके पास उनकी उनकी फॉरेन खारजा पॉलिसी बहुत अच्छी है।
जी जी बिल्कुल, जी जी
हमारे पास ना खारजा पॉलिसी है ना हमारे पास, आप देखेंगे हमारे रिजर्व इतने अच्छे हैं, फॉरेन रिजर्व के अगर 600 बिलियन डॉलर्स उनके पास है, हमारे पास तो तीन बिलियन डॉलर है वो मांगे तांगे के।
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, यही बात है। पहले हमें अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा, नहीं तो इसी तरह हमारा हर जगह पे दुनिया के हर फार्म में जहाँ भी जाएंगे हम लोग खड़ा होंगे, हमारा यही हाल होगा, यही हाल होगा, हम नीचे नीचे ही रहेंगे। तो इसके लिए आप बिल्कुल, आपका कहना बिल्कुल ठीक है, हमें अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा। लेकिन ये सारा सारा जितना भी आप कह रहे हैं ना, टोटल सब हुक्मरानों का कसूर है, जिन्होंने अवाम का आज ये बेड़ा गर्क कर दिया, हमें यहाँ पे ला के खड़ा कर दिया। अभी भी ये लोग एक इस्लाम पे खड़े हो जाएं और सारी इस्लाम के मुताबिक सारी तालीमात यहाँ सब मुकम्मल करें और अपनी माशियत को अपने नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत के मुताबिक चलाएँ। हम लोग असल में थोड़ा दूसरी तरफ चले गए ना, सूद की तरफ चले गए हैं, कर्ज़ों की तरफ चले गए हैं, अपने आप को मुश्किल में नहीं डाल रहे, ठीक है। उन लोगों ने जिनकी बात कर रहे हैं ना आप, मोदी की और उनकी, उन्होंने माशियत अपने आप को तंग करके खड़ी किया।